विद्यार्थी को 50 प्रतिशत सवालों का ही अब देगा हो, देना होगा जवाब। यानी कल से एक फरवरी से इंटर का जो एग्ज़ाम चालू हो रहा है, उन सभी अभ्यर्थी के लिए ये महत्वपूर्ण बातें हैं, इसे ज़रूर जानना चाहिए, क्या करना चाहिए, दो तीन बातें हैं, उसको ध्यान में रखेंगे आप लोग। विद्यार्थी को 50 प्रतिशत सवालों को अब देना होगा जवाब मात्र। देखें इंटर परीक्षा कल से यानी कि एक फरवरी से। bihar vidhyaly parikcha समिति की ओर से बुधवार यानी कि एक फरवरी से इंटर की वार्षिक परीक्षा शुरू हो रही है। परीक्षा में पहली बार विद्यार्थियों से प्रत्येक विषय में दोगुने प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि यह पहली मौका होगा, पहली बार होगा कि अगर दोगुने प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि जितना प्रश्न का उत्तर देना है उससे ज़्यादा प्रश्न रहेंगे, कितना ज़्यादा तो दोगुने प्रश्न रहेंगे। यहाँ पे देखेंगे केवल और केवल आपको 50 प्रतिशत ही प्रश्न का जवाब देना होगा, सभी का जवाब नहीं देना है। विद्यार्थी को पूछे गए कुल प्रश्नों में से 50 प्रतिशत सवालों का ही जवाब देना होगा। इसके साथ ही समिति की ओर से पहली बार इंटर परीक्षा में शामिल होने वाले विद्यार्थियों की पहचान के लिए यूनिक आईडी कार्ड जारी किया गया है, यानी कि यूनिक आईडी कार्ड जो होता है, यूनिक आईडी कार्ड जारी किया गया है। और पहले दिन प्रथम पाली में एक फरवरी को मैथ साइंस की परीक्षा सुबह, यानी कि मैथ देखेंगे और कब साइंस विषय का यानी कि मैथ होगा जो साइंस स्ट्रीम से होंगे, नौ तीस बजे से बारह पैंतालीस बजे तक, यानी कि आप सवा नौ तक पहुंच जाएंगे, समय से पहुंच जाएंगे। ये नहीं देखेंगे कि लगातार समय हो जाए तब जाएं, नौ तीस से शुरू होगा, आप पहले पहुंच जाएं, नौ बजे तक पहुंच जाएं, चलेगी। वहीं द्वितीय पाली में आर्ट्स वाले की परीक्षा होगी एक पैंतालीस से शाम पाँच बजे तक। परीक्षा में राज्य भर से, यानी कि आप देखेंगे राज्य भर से तेरह हजार तेरह लाख अठारह हजार दो सौ सत्ताईस अभ्यर्थी शामिल होंगे। तेरह लाख अठारह हजार दो सौ सत्ताईस विद्यार्थी शामिल होंगे। इसमें छः लाख छत्तीस हजार चार सौ बत्तीस छात्राएँ एवं छः लाख इक्यासी हजार सात सौ पंचानवे छात्र हैं। यानी कि देखेंगे तेरह लाख में छः लाख छत्तीस हज़ार चार सौ बत्तीस छात्राएं यानी कि गर्ल कैंडिडेट हैं, छः लाख इक्यासी हज़ार सात सौ पंचानवे छात्र यानी कि बॉयज कैंडिडेट हैं। पटना जिले में कुल यानी कुल परीक्षार्थी की बात करें तो उनासी हज़ार छः सौ इकतालीस अभ्यर्थी हैं। इसमें यदि महिला की बात करें तो इकतालीस हज़ार चार सौ पाँच सौ तिरानवे व आप देखेंगे अड़तीस हज़ार अड़तालीस छात्र हैं। पटना जिले में कुल अस्सी सेंटर बनाए गए हैं। यह जानकारी समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने दी। परीक्षा को लेकर सभी केंद्रों पर धारा 144 लागू है। थोड़ा सा ध्यान देंगे, आज से काम शुरू कर दें, क्या करना है इसे देखेंगे। सबसे पहले यहाँ देखेंगे इनको रखें ख्याल, यानी कि क्या क्या ख्याल रखना है। परीक्षा शुरू होने से 10 मिनट पहले पहुंचना होगा सेंटर पर, पहली बात।
पंद्रह मिनट अतिरिक्त समय मिलेंगे प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए, यानी कि आप अपने समय से पंद्रह मिनट समय लेंगे पढ़ने के लिए। तीसरा बात, जूता मोजा पहनकर एग्जाम देने की अनुमति नहीं मिलेगी, इसलिए आप कोशिश करें कि जूता मोजा पहनकर न जाएं, नहीं तो ये भी एक टेंशन का विषय होता है। तो जूता मोजा पहन के नहीं जाएंगे, केवल और केवल चप्पल पहन के जाएंगे, चूँकि आपको ये रखा गया है ख्याल, क्योंकि आप चिट पुर्जा न लेकर जाएं, ये आयोग के द्वारा, यानी कि बिहार बोर्ड के द्वारा। एडमिट कार्ड में गड़बड़ी है तो पहचान पत्र लेकर जाना होगा। परीक्षा कक्ष में परीक्षार्थी और और परीक्षक फ़ोन लेकर नहीं जाएंगे। देखिए एक कदम ये है, आप यदि सेंटर पर जाते हैं आपको आपका मोबाइल रखवा दिया जाएगा और जो आपके गुरुजी होंगे यानी कि जो परीक्षक होंगे वो भी मोबाइल लेकर नहीं जाएंगे, ये बात आप देखिएगा। अगला आज से काम शुरू कर दें। इंटर परीक्षा के संचालन के लिए कंट्रोल रूम बनाए गए हैं। यह इकतीस जनवरी सुबह छः बजे से ग्यारह फरवरी के शाम छः बजे तक काम करेंगे। समिति के व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाए गए हैं। परीक्षा संचालित के क्रम में किसी भी प्रकार की समस्या होने पर समिति के कंट्रोल रूम ये दिया गया है, इस पर आप सूचना कर सकते हैं। देखिए अगला क्या है, आगे समाचार देखेंगे। सबसे पहले बता दें, इंटर अभ्यर्थी जरूर देखें। जिले में यानी कि पटना की बात हो रहा है, अस्सी केंद्र पर इतना अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। पटना शहर में एक सौ तेरह मजिस्ट्रेट तैनात किए गए हैं। सौ मीटर के दायरे में धारा एक सौ चौवालीस लागू रहेगी। चार आदर्श परीक्षाएं केंद्र बनाए गए हैं, इसको देखेंगे। इसमें राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय शास्त्री नगर, राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय बांकीपुर, जेडी वीमेंस कॉलेज व राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय गर्दनीबाग शामिल है। यहाँ पे देखेंगे, आ, आप ध्यान देंगे, बोर्ड परीक्षा में टेंशन न लें, इसको हम चर्चा कर दें थोड़ा सा। सभी अभ्यर्थी का ये रहता है कि रिवीजन पर फोकस करें। bihar vidhyaly parikcha समिति की ओर से इंटर 2023 की वार्षिक परीक्षा एक फरवरी से शुरू हो रही है, वहीं मैट्रिक की वार्षिक परीक्षा 14 फरवरी से शुरू हो रही है। आमतौर पर देखा जाता है कि विद्यार्थी के लिए परीक्षा का समय काफ़ी तनावपूर्ण होता है। परीक्षा के अलावा विद्यार्थी पर बेहद बेहतर प्रदर्शन, समय सीमा, कार्यभार को की वजह से तनाव उत्पन्न होने लगते हैं। परीक्षा में शामिल हो रहे सभी अभ्यर्थी को तनाव से दूर रखने व किसी तरह के एग्जाम में शा, शामिल हो, इसके लिए शिक्षकों ने अभ्यर्थी को कई सारे टिप्स देते हैं, जिसे आप, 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 आप उसमें शामिल करते हैं और अपने नंबर को बेहतर लाते हैं। इसमें सबसे स्मार्ट ट्रिक ये होगा कि आप तनाव मुक्त रहें, अच्छा से नींद लें और एक बार रिवीजन जरूर करके आप जाएं। जिस सब्जेक्ट का है उसी सब्जेक्ट को उस दिन पढ़ें, यानी कि अगला दिन अगला सब्जेक्ट पढ़ेंगे। आज यदि आपका मैथ्स है तो आपको केवल मैथ्स को रिवीजन करके जाना। आज यदि आपका केवल साइंस है तो केवल आपको विज्ञान पढ़ना है, ये नहीं कि अगला दिन का तैयारी कर रहे हैं। ये बात ध्यान देंगे, अच्छा तरीका से रिवीजन करके जाएंगे। और आपसे बता दें, देख सकते हैं ये सब आप लोगों के लिए है। तो जो भी अभ्यर्थी हैं, यानी कि बेस्ट ऑफ लक, बहुत अच्छा। एक फरवरी से आपका एग्जाम है तो बेहतरीन मौका है। आज यदि साइंस वाले हैं तो आपका साइंस का एग्जाम है, साइंस में तो आप साइंस का रिवीजन करके जाएंगे। जो आर्ट्स वाले हैं, जिस पेपर का एग्जाम हो, दो पाली में एग्जाम होगा, प्रथम पाली द्वितीय पाली। समय से दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट पहले पहुंच जाए।
जूता मोजा पहन के नहीं जाएं, ये नियम दिया गया है। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि केवल और केवल 50% आप उत्तर देंगे और उसमें आपका मैक्सिमम स्कोर होगा। 50% कहने का अर्थ हुआ कि आपको दोगुना प्रश्न पूछा जाएगा। यदि मान लीजिए पहला प्रश्न आपको नहीं आ रहा है तो दूसरा प्रश्न आप बनाइएगा, तीसरा भी नहीं आया तो चौथा बनाना है, 1 2 3 4 ही आ रहा है तो उसको लगातार बना देंगे, यानी कि एक बनाना एक छोड़ना, इस तरीका से आपको चलना है। और जितना संभव हो सके अच्छा करें, बेहतरीन करें, अच्छा अंक लाएं, लेकिन अंक को लेकर दबाव न दे कोई अभ्यर्थ, कोई गार्जियन अंक को लेकर बच्चे को परेशान न किया जाए। अंक बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, लेकिन अंक आना चाहिए ताकि अभ्यर्थी पढ़े हैं, मेहनत किए हैं, लेकिन अंक को लेकर कि 80% लाओ, 95% लाओ, 90% लाओ, ये सब दबाव नहीं देना चाहिए। कम अंक वाले भी अभ्यर्थी सफल होते हैं, कम अंक लाने वाले भी स्टूडेंट अच्छे होते हैं। ये नहीं कि माता पिता को दबाव दे देना चाहिए। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।